दोस्तों, जिस दुनिया में हम रहते हैं वो बहुत ही अजीबोगरीब और रंगीन जानवरों से भरी हुई है, लेकिन इनमें से कुछ तो इतने कम दिखाई देते हैं कि आपको लगेगा कि ये काल्पनिक हो सकते हैं। समुद्र के गहरे पानी से लेकर ऊंचे पेड़ों तक ये जंगली जानवर लगभग कहीं भी छुप सकते हैं। तो पहन लीजिए अपनी खाकी कपड़े, थाम लीजिए अपनी दूरबीन और हो जाइए तैयार, क्योंकि हम जा रहे हैं एक सफारी पर कुछ ऐसे अजीब जंगली जानवरों को देखने जो कि बहुत ही कम देखे गए हैं। क्यूरियस कस्कस। दोस्तों, उत्तरी न्यू गिनी के घने जंगल और अगर लाखों नहीं तो कम से कम हजारों जानवरों की प्रजातियों का घर है, लेकिन अंधेरे में एक ऐसी चीज भी दुबकी हुई है जो कि अजीब भी और दिलकश भी। ब्लैक स्पॉटेड कस्कस एक ऐसा अजीब जानवर है जो कि बिल्ली, लोमड़ी और बंदर के बीच के एक क्रॉस जैसा दिखाई देता है। हालांकि हम इसके बारे में ज्यादा तो नहीं जानते, लेकिन जो हम जानते हैं वो बहुत ही दिलचस्प है। शुरुआत के लिए सांप जैसी दिखने वाली ये आंखें अंधेरे में देखने के लिए बहुत काम की होती हैं। कस्कस की आंखें बिल्लियों और लोमड़ी की तरह लंबी कटी हुई होती हैं, जो उसे रात में अच्छी तरह से देखने में मदद करती हैं, जबकि दिन के दौरान खतरनाक धूप को भी ब्लॉक करती हैं। निशाचर होने के साथ साथ ये अजीब झबरे जानवर आर्बोरियल होते हैं, जिसका मतलब है कि वो पेड़ों पर रहते हैं। वो अपने सामने के मुड़े हुए पंजों और 20 इंच की पूंछ का इस्तेमाल करते हुए स्वादिष्ट फलों और पत्तियों की तलाश में पेड़ों के ऊपर चढ़ते हैं। भले ही वो वहां सुरक्षित दिखें, लेकिन जंगलों की भयानक कटाई और इंसानों के शिकार की कोशिशों के कारण वो विलुप्त होने की कगार पर हैं। और अब इन जानवरों के बारे में इतना कम जाना जाता है कि हम ये भी नहीं जानते कि जंगल में ये कितने बचे हैं। भाई, ये किसी को भी परेशान करने के लिए काफी है। हिडन डेस्मैन। कैटलोनिया के ऑल्ट पिरिन्यू नेशनल पार्क में चूहे, मोल और प्लेटिपस का एक ऐसा अजीब कॉम्बिनेशन मौजूद है जो पूरी तरह से अनदेखा है, यानी जब तक कि वो पकड़ा ना जाए। ये छोटा सा मायावी जानवर एक पायरेनियन डेस्मैन है। अपनी सूंड जैसी नाक का इस्तेमाल करते हुए एक छोटे मांसाहारी हाथी की तरह ये कीड़ों और मछलियों को ढूंढने के लिए कीचड़ और दरारों में रेंगता है। लेकिन एक हाथी से उलट ये छोटे जानवर एम्फीबियस भी होते हैं। तैरते समय वो अपने नाक के छेद और कान को बंद कर सकते हैं। उनके पैडल जैसे पंजे उन्हें एक मछली की तरह पानी में तैरने में मदद करते हैं। लेकिन चूंकि ये छोटे मैमल सिर्फ 5 इंच लंबे, निशाचर और बिजली की तरह तेज होते हैं, इसलिए इनको ढूंढना बहुत ही मुश्किल होता है। इस छोटे जानवर पर स्टडी करना इतना मुश्किल है कि रिसर्चर्स ने इसके बजाय इसकी पॉटी की खोज करनी शुरू कर दी। ये जानवरों के पीछे पानी में गोता लगाए बिना डीएनए निकालने का एक गंदा तरीका है, लेकिन मुझे लगता है कि रिसर्चर्स गलत जगहों पर देख रहे हैं, क्योंकि कुछ डेस्मैन भागने से ज्यादा मस्ती करने में मस्त रहते हैं। दोस्तों, अब इन जानवरों को ढूंढना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, लेकिन नीचे दिए गए लाइक और सब्सक्राइब बटन को ढूंढने के लिए आपको तेज आंखों की जरूरत नहीं है। तो देर किस बात की, बस हिट कीजिए उन्हें। कर दिया, ग्रेट। तो आगे क्या है?
गोटी ब्यूटी। दोस्तों, अगर आप मकड़ियों से डरते हैं तो मैं कहूँगा कि आप अभी अपना मुँह फेर लीजिए, क्योंकि गोटी टोरेंटुला उतनी भयानक है जितना कि आश्चर्यजनक रूप से सुंदर है। इस नीली मकड़ी को 1899 में दक्षिण भारत के गोटी शहर में देखा गया था। 102 सालों तक पूरी तरह से गायब होने से पहले 2001 में इसे फिर से देखा गया था। आप ये सोचकर आश्चर्य कर रहे होंगे कि आठ इंच के इतने बड़े पैरों के साथ इतनी शानदार नीली चीज इतने लंबे समय तक कैसे गायब हो सकती है, लेकिन ऐसा इसलिए है क्योंकि गोटी असल में एक बहुत ही डरपोक किस्म की मकड़ी है। हमला करने के बजाय ये मकड़ी ज्यादातर मामलों में भाग जाती है। चूंकि ये पेड़ों पर रहती है इसलिए आमतौर पर ये ज्यादातर लोगों की आंखों के लेवल से बहुत ही ऊपर होती है और लोग इसे नहीं देख पाते, लेकिन जब इसे छेड़ा जाता है तो ये काटती है और इसके जहरीले नुकीले डंक इतने खतरनाक होते हैं कि वो इतना भयानक दर्द पैदा करते हैं जो लगभग एक हफ्ते तक रह सकता है। लेकिन ये बात इस आदमी को इतना परेशान नहीं करती है जो इस बहुत ही अनोखे जानवर का मालिक है। लेकिन मैं उसे एक प्यारा पालतू जानवर नहीं कहूंगा, पर कुछ मकड़ियों को कैद में भी रखा गया भाई। अब उन्हें जंगल में ढूंढना लगभग असंभव है क्योंकि जंगलों की कटाई से उनके घर बर्बाद हो रहे हैं। कोई हैरानी की बात नहीं है कि वो इतने नीले पड़ गए हैं। स्काई हाई फनी गाय। दोस्तों, उत्तरी वियतनाम के खाउका जंगलों के पहाड़ इतने ऊंचे हैं कि उनके कुछ हिस्से बादलों के ऊपर निकलते दिखाई देते हैं। उसके बावजूद इन जंगलों की सबसे शानदार खासियत नहीं है क्योंकि वो यहाँ है समुद्र तल से 4000 फीट ऊपर पेड़ों में, जहाँ टोंकिन स्नब नोज्ड बंदर रहते हैं। वो शानदार लग सकते हैं, लेकिन करीब से देखने पर वो जोकर की तरह दिखते हैं। इस नीले चेहरे, चमकदार सफेद आंखें और बड़े गुलाबी होंठों को देखकर ऐसा लगता है कि इन बेचारों ने बिना आईने के मेकअप करने की कोशिश की होगी। यहाँ तक कि इनके बच्चे भी ऐसे पैदा होते हैं जैसे वो किसी ड्रैग शो में परफॉर्म करने वाले हों। लेकिन हमें हंसना नहीं चाहिए क्योंकि वो इस दुनिया की 25 सबसे विलुप्त होने वाली बंदर की प्रजातियों में से एक है। बड़े पैमाने पर शिकार और जंगलों की कटाई के कारण आज जंगलों में ये लगभग 200 ही बचे हैं। ऐसा लगता है कि इसकी प्रॉब्लम बंदर की शक्ल होने से कहीं ज्यादा बड़ी है भाई। एक बहुत बड़ी स्क्विड। दोस्तों, उनके बड़े आकार के बावजूद परफेक्ट नाम वाली इस जायंट स्क्विड को देखना अभी भी बहुत ही मुश्किल है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये विशाल सेफेलोपोड्स आमतौर पर समुद्र की सबसे नीची गहराई में रहते हैं, लहरों से लगभग 2000 फीट नीचे। ये विशाल समुद्री जीव इतने मायावी हैं कि उनमें से एक का पहला वीडियो 2006 में जापान के तट पर रिकॉर्ड किया गया था। लेकिन ये देखते हुए कि लगभग 43 लाख विशाल स्क्विड समुद्र में तैर रहे हैं, इनका इतना कम दिखाई देना बेहद आश्चर्यजनक है। पर दक्षिण अफ्रीका में केप टाउन के तट पर यह घायल स्क्विड शायद अपना रास्ता भटक गई थी।
Why?
ये संभव है कि इस जानवर पर स्पर्म व्हेल ने हमला किया हो, जो उनका इकलौता शिकारी है, या ये अपनी तरह की किसी दूसरी स्क्विड के साथ लड़ाई में उलझ गई होगी। उनके शरीर की चीरफाड़ करने के बाद वैज्ञानिकों ने देखा है कि बड़े स्क्विड गहरे पानी की मछली और यहाँ तक कि दूसरे बड़े स्क्विड को भी खा जाते हैं, इसलिए कुछ भी संभव है। वो इंसान के मांस को खाने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाते हैं, जो कि अच्छा है, क्योंकि आठ हाथ वाले इन राक्षसों के दो लंबे खाने वाले हाथ तेज दांतों से भरे होते हैं। इनका इस्तेमाल करके ये 33 फीट की दूरी से अपने शिकार को पकड़ सकते हैं। फिर वो अपनी मजबूत चोंच से छोटे छोटे टुकड़ों में कुतरने से पहले अपने शिकार को अपनी तरफ खींचते हैं। ये देखते हुए कि ये जानवर 43 फीट लंबा हो सकता है या सात से आठ एडल्ट्स के बराबर हो सकता है। मुझे नहीं लगता कि कोई इंसान उसके करीब आना चाहेगा। इसके अलावा इनके स्टेटोलिथ्स पर ग्रोथ रिंग होती है, जो छोटे मिनरलाइज्ड मांस होते हैं, जो स्क्विड को बैलेंस करने में मदद करते हैं और बताते हैं कि वो पाँच साल से ज़्यादा जिंदा नहीं रह सकते हैं, इसलिए उन्हें बहुत तेज गति से बढ़ना होता है और उस ग्रोथ को सस्टेन करने के लिए ढेर सारा खाना खाना होता है। मुझे वाकई बहुत ही खुशी होती है कि वो इंसानों को नहीं खाते हैं, वरना हम सब गहरे पानी में होते भाई। शानदार बम्बलबी बैट। दोस्तों, अगर आप इस छोटे से जानवर को देखना चाहते हैं तो आपको बहुत ही करीब से देखना होगा। बम्बलबी बैट को दुनिया का सबसे छोटा मैमल माना जाता है, जिसका शरीर मुश्किल से एक इंच से थोड़ा ज्यादा लंबा और वजन में एक पैसे से भी कम होता है। ये इतना छोटा है कि दूसरे चमगादड़ों से उलट ये एक चिड़िया की तरह हवा में मंडरा सकता है और उतनी ही जल्दी उड़ भी सकता है, लेकिन इसका छोटा आकार ही इकलौता ऐसा कारण नहीं है जिस वजह से ये कभी दिखाई नहीं देता है। इसे थाईलैंड और म्यांमार में भी एक दुर्लभ जानवर माना जाता है। यहाँ ये रहता है दूसरे चमगादड़ों की तरह। वो दिन के समय झुंड में गुफाओं की छत से चिपके रहते हैं, लेकिन चमगादड़ की गुफाओं में ध्यान करने वाले भिक्षुओं और अनोखे जानवरों की जासूसी करने की कोशिश करने वाले पर्यटकों ने इनके नेचुरल हैबिटेट को डिस्टर्ब किया है और नुकसान पहुंचाया है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इन उड़ने वाले जानवरों ने कभी जवाबी कार्रवाई नहीं की है। रेडिट यूजर स्किडेड लूडू ने टूर गाइड की उस कहानी को याद किया जिसमें टूरिस्ट का एक ग्रुप इन गुफाओं के आसपास शोर शराबा कर रहा था और ऊपर बैठे सभी छोटे चमगादड़ जाग गए थे और वो खुश नहीं थे। गुस्से में पागल जंगली जानवर छत से नीचे उड़कर आए और टूरिस्ट पर एक बड़े तूफान की तरह बमबारी कर दी। भाई, अगर मेरे साथ ऐसा होता ना तो मैं तो वहां बिल्कुल नहीं होता। गुप्त समुद्री सुअर सी पिग्स उनके नाम के बावजूद बेब कहलाने पर रिएक्ट नहीं करते हैं और ना ही उनकी घुंघराली गुलाबी पूंछ होती है। उनके नाम के उलट सी पिग वास्तव में एक तरह का सी कुकुम्बर है जो सतह से लगभग चार मील नीचे समुद्र के सबसे गहरे, सबसे अंधेरे और सबसे ठंडे हिस्सों में रहता है। और भले ही वो वहां बहुत ज्यादा पाए जाते हैं, लेकिन वो इतनी एक्सट्रीम लोकेशन पर रहते हैं कि आप और मैं शायद अपनी आंखों से उन्हें कभी नहीं देख पाएंगे, जो एक शर्म की बात है क्योंकि वो इतने अजीब हैं कि मैं उन्हें घंटों बैठे देख सकता हूँ।
भले ही ये फूले हुए पानी से भरे जानवर लगभग साढ़े छह इंच लंबे होते हैं, लेकिन फिर भी वो इन गहराइयों में लगभग हर चीज से बड़े होते हैं। लेकिन अगर कोई भी चीज उन्हें खाने की कोशिश करती है तो उस हमलावर को पीछे हटाने में मदद करने के लिए उनके पास एक जहरीली त्वचा होती है। हालांकि जिसमें थोड़ा बहुत दिमाग भी है वो उसे खाने की कोशिश नहीं करेगा। मेरा मतलब है उस खौफनाक छोटी चीज को अपने मुंह में डालने के बारे में जरा सोच कर देखिए। वो अपने ज्यादातर दिन खुशी खुशी समुद्र के तल से कचरा खाने में बिताते हैं। मुझे लगता है कि वो कीचड़ में मस्त रहने वाले एक सुअर की तरह ही खुश होंगे। Private purple frog. दोस्तों मेरे पास आपके लिए एक पहेली है। ऐसा क्या है जो आपकी हथेली के आकार के बराबर है, सुअर की नाक जैसा है और उसका रंग बार्नी डायनासोर जैसा है? अगर आपका अंदाजा ये मेढक था तो मैं आपको बता ही देता हूँ। कुछ लोग इस स्क्विशी स्पंजी पर्पल फ्रॉग को इसके अजीब शेप के कारण डोनट फ्रॉग भी कहते हैं। दुख की बात यह है कि भाई मेरी फैली हुई कमर को देखते हुए मैं अपनी जिंदगी में डोनट फ्रॉग के मुकाबले कहीं ज्यादा डोनट्स देखूंगा। ये प्रजाति ज्यादातर अंडरग्राउंड रहती है और साल में सिर्फ एक बार कुछ घंटों के लिए मीटिंग के लिए बाहर निकलती है। इनफैक्ट ये मेढक इतने मायावी हैं कि साल 2003 तक वैज्ञानिकों को पता भी नहीं था कि वो मौजूद हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये सिर्फ भारत के पेरियार इलाके में पाया जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसकी मेटिंग कॉल मेढक की तरह ही कम और खोए हुए चिकन की तरह ज्यादा लगती है। आमतौर पर ये मेंढक अपने द्वारा अंडरग्राउंड बनाए गए बिलों और घोंसलों से आवाज लगाते हैं। बेबी टैडपोल यहाँ दरारों, छेदों और चट्टानों के नीचे छोड़े गए अंडों से पैदा होते हैं। वो चट्टानों से चिपके रहते हुए सौ दिनों में बढ़ते हैं। जब वो पूरी तरह से अपनी स्क्विशी शेप में डेवलप हो जाते हैं तो वो अंडरग्राउंड चले जाते हैं और अपनी नुकीली नाक का इस्तेमाल करके चींटियों और दीमक को खा जाते हैं। वो सिर्फ मीटिंग के मौसम के दौरान सतह पर आते हैं, जब मेल मजेदार तरीके से फीमेल पर सवार होकर बाहर आता है। यार ये अपने पार्टनर की सवारी करने का बढ़िया तरीका है। आश्चर्यजनक अमूर तेंदुआ। दोस्तों अगर कोई ऐसा जानवर है जो हमारे द्वारा देखे गए मेढक से ज्यादा अलग हो सकता है तो वो है अमूर तेंदुआ। ये खूबसूरत बड़ी बिल्लियां रशिया और चाइना के जंगलों में रहती हैं और सैंतीस मील प्रति घंटे की तेज रफ्तार से दौड़ सकती हैं। अफसोस की बात यह है कि इसकी जबरदस्त स्पीड के बावजूद ये शिकारियों से बच नहीं सकती है जिन्होंने उसका इस हद तक शिकार किया है। ये जंगल में सिर्फ सत्तर ही बचे हैं। अमूर तेंदुआ अब इस दुनिया का सबसे एंडेंजर जानवर है और इसकी यूनिकनेस ही इसके अंत का कारण रही है। ठंडे मौसम के कारण इस बिल्ली की खाल तीन इंच से भी ज्यादा मोटी हो सकती है और दूसरे तेंदुए की खाल की तुलना में ज्यादा सॉफ्ट होती है। अनफॉर्चुनेटली ये शिकारियों को अपनी तरफ बहुत आकर्षित करता है जो इसकी खूबसूरत खाल को बेचकर पैसा कमाना चाहते हैं। लेकिन रशिया और चाइना के कंजर्वेशन की कोशिशों के कारण अमूर तेंदुए की आबादी जंगल में बढ़ रही है। जब वो पेड़ों के बीच में छुपे होते हैं तो ये समझना मुश्किल नहीं है कि उन्हें सभी बड़ी बिल्लियों में सबसे बड़े शिकारी और क्लाइंबर के रूप में क्यों जाना जाता है। अमूर तेंदुआ अपने शरीर के वजन के दस गुना वजन का शिकार कर सकता है और फिर अपने शिकार को दूसरे शिकारियों से छुपाने के लिए उसे पेड़ों तक ले जा सकता है। हालांकि कैद में लगभग दो सौ अमूर तेंदुए और भी हैं, जहां जैसा कि आप देख ही सकते हैं वो पूरे ऐशो आराम के साथ एक शानदार लाइफस्टाइल का मजा लेते हैं।
Sad, I look, watch them playing, it's brilliant. So cute, aren't they, bro?
सब्र वाला पोटू, दो फीट लंबा, उभरी हुई चमकीली पीली आँखें और एक बड़ा सा मुँह होने के बावजूद ग्रेट पोटू आसानी से दिखाई देने वाला जानवर नहीं है। अपने अजीब रूप के बावजूद साउथ और सेंट्रल अमेरिका में पाया जाने वाला ये पक्षी भेष बदलने में माहिर है और अपने धब्बेदार भूरे रंग का इस्तेमाल ये उन पेड़ों के साथ मिलने के लिए करता है जिन पर वो बैठता है। ये पूरे दिन और यहाँ तक कि तूफान के दौरान भी इस टाइट पोजीशन में बैठा रह सकता है ताकि कोई भी शिकारी इसे ना देख सके। सोते समय भी अपनी स्थिति बनाए रखता है और अपनी पलकों के नीचे के छोटे छेदों का इस्तेमाल करके शिकारियों का पता लगा सकता है। ये तो अविश्वसनीय पक्षी अपनी आँखें बंद करके भी देख सकते हैं भाई, लेकिन जब रात होती है तो ग्रेट पोटू में जान आ जाती है और वो उस बड़ी चोंच से कीड़ों और मक्खियों को हवा में ही पकड़ लेता है। वो सिर्फ एक अजीब और भूतिया आवाज निकालने के लिए खाना बंद कर देता है जो उन जंगलों में गूंजती है जिसमें वो रहता है। और मुझे लगा था कि वो सिर्फ खौफनाक दिखते हैं। अजीब ओकापी। दोस्तों, एक नज़र देखने पर आपको क्या लगता है कि ओकापी किस तरह का जानवर है? क्या इसके पीछे की धारियों ने आपको ये सोचने पर मजबूर कर दिया कि यह जेब्रा परिवार का सदस्य है? खैर, अपनी अनोखी धारियों के बावजूद ओकापी जिराफों के एकमात्र रिश्तेदार हैं जो इस दुनिया में मौजूद हैं। हालाँकि ये बाहर से जिराफ की तरह नहीं दिखता है, लेकिन इसकी एक लंबी काली जीभ है जो कि इसकी ऊँची गर्दन वाले रिश्तेदारों से मिलती जुलती है। जिराफ की तरह ओकापी अपनी भयानक जीभ का इस्तेमाल पेड़ों तक पहुँचने और कलियों और पत्तियों को तोड़ने के लिए करते हैं, लेकिन वो इसका इस्तेमाल खुद को संवारने के लिए भी करते हैं। और यहाँ तक कि 18 इंच का ये राक्षस अपने कान और पलकें भी चाट सकता है, लेकिन जब वो अपनी आँखें नहीं चाट रहे होते हैं तो ये मायावी जानवर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो के इटुरी के जंगलों में पाए जा सकते हैं, जो उनका एकमात्र घर है। अगर आप खुद उनके शिकार के लिए जाते हैं तो शायद आपको ये नहीं मिलेंगे। ओकापी ना सिर्फ अच्छी तरह से कैमोफ्लाज होते हैं, बल्कि उनके बड़े और सीधे कान भी आवाज के प्रति बहुत ही संवेदनशील हैं, इसलिए वो आपके आने की आवाज को सुन लेते हैं और आपके देखे जाने से बहुत पहले ही भाग जाते हैं। वैज्ञानिकों ने यह भी पता लगाया है कि ओकापी की सामान्य चीखों के अलावा एक गुप्त भाषा भी होती है जिसकी फ्रीक्वेंसी इतनी लो होती है कि इंसान उसे सुन नहीं सकते। वेल, ये एक अच्छा काम है कि वो लोगों से बचने में माहिर हैं, क्योंकि दुख की बात है कि उनका बड़े पैमाने पर शिकार किया जाता है और लगभग पच्चीस हजार ओकापी ही जंगलों में बचे हैं। कछुए की परेशानी। दोस्तों, सॉफ्ट शेल कछुए कई तरह के शेप और साइज में पाए जाते हैं, जिनमें लोकप्रिय फ्लोरिडा प्रजाति से लेकर उनके छोटे सिर वाले भारतीय रिश्तेदार भी शामिल हैं। लेकिन उन सभी का बाप बेशक यांगजी जायंट सॉफ्ट शेल कछुआ है। पानी के इन शानदार जानवरों का वजन 440 पाउंड से ज्यादा है और ये 100 से ज्यादा सालों तक बढ़ते हैं और इनका वजन लगभग तीन एडल्ट लोगों के बराबर होता है। उनके जबरदस्त आकार और वजन के बावजूद ये जंगल में इतने कम बचे हैं कि इनके देखे जाने की संभावना ना के बराबर है। चाइना और वियतनाम में प्रदूषण, शिकार और उनके वेटलैंड हैबिटेट को नुकसान पहुँचने के कारण ये प्रजाति विलुप्त होने के कगार पर है। कुल मिलाकर पूरी दुनिया में इन अजीब दिखने वाले कछुओं में से सिर्फ़ पाँच ही बचे हैं। इसके अलावा जिन पाँच के बारे में हम जानते हैं, उनमें से सिर्फ़ एक फीमेल है। इसलिए वियतनाम में कंजर्वेशनिस्टों से एक मेल के साथ मीटिंग कराने के मिशन पर हैं। तो अभी तक कोई सफलता तो मिली नहीं उनको, लेकिन फीमेल एक बार में चालीस अंडे तक दे सकती है। तो भाई, अभी भी उम्मीद है कि एक साल के अंदर इन कछुओं को बचाया जा सकता है। लुप्त हो रही वकिता। दोस्तों, वकिता दुनिया के सबसे दुर्लभ जानवर के खिताब के लिए एक और बहुत ही बड़े दावेदार है। पोरपोइज की सात प्रजातियों में से एक वकिता दूसरी सबसे छोटी है, जिनका वज़न लगभग पंचानवे पाउंड है, जो कि सबसे बड़े पोरपोइज के वज़न के आधे से भी कम है। हालाँकि यांगजी सॉफ्टशेल कछुए जितने दुर्लभ नहीं है, लेकिन इन प्यारे समुद्री जानवरों में से आज भी सिर्फ़ दस ही ज़िंदा बचे हैं। वास्तव में ये शानदार पोरपोइज इतने दुर्लभ हैं कि बहुत से लोग अब तक ये भी सोचते थे कि ये काल्पनिक जानवर थे। यहाँ तक कि अगर ये और भी होते तो उन्हें देखना मुश्किल होता है, क्योंकि वो लगभग चार फीट लंबे हैं। उनका एक बड़ा डोर्सल फिन होता है, जिनके बारे में वैज्ञानिकों का मानना है कि इसका इस्तेमाल गर्मी को दूर करने के लिए किया जाता है। ये ज़रूरी है क्योंकि वकिता दूसरे पोरपोइज की तुलना में बहुत ज़्यादा गर्म पानी में रहते हैं। अफसोस की बात है कि मैक्सिको की कैलिफ़ोर्निया की खाड़ी में अवैध मछली पकड़ने के ऑपरेशन के कारण वकिता की गिनती कम हो रही है, जहाँ इनमें से कुछ अद्भुत जानवर रहते हैं। मछुआरे अक्सर टोटोआबा मछली पकड़ने के लिए जाल डालते हैं, जो कि उतने ही दुर्लभ हैं, और ऐसा करने में वो गलती से वकिता को भी पकड़ लेते हैं। इसलिए सच के बावजूद कि वो मुस्कुराते हुए दिखाई देते हैं, इनके पास मुस्कुराने के लिए कुछ खास नहीं है। अंधेरे में कयामत। दोस्तों, जरा समुद्र में नीचे जाने की कल्पना कीजिए। जब लहरों के एक मील से ज़्यादा नीचे भयानक अंधेरी गहराइयों तक पहुँचते हुए यह डरावना चेहरा अंधेरे से प्रकट होता है। ओए, तेरी माँ यहाँ क्या कर रही है? तो भैया मज़ाक एक तरफ़, ये है गोब्लिन शार्क। अपने लुक के बावजूद गहरे समुद्र में दुबक कर रहने वाली ये शार्क इंसानों के लिए कोई खतरा नहीं है, क्योंकि ये लगभग 4300 फीट की गहराई पर रहती है, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि इसके विशाल जबड़े उस पर अगर एक नजर किसी की भी पड़ जाना, फिर समुद्र में कदम ना रखने के लिए वो मजबूर हो जाएगा। इकतीस से बासठ सेट तक के दांतों के साथ इसे समुद्र तल पर पाई जाने वाली किसी भी क्रस्टेशियंस और छोटी मछलियों को कुचलने, काटने और चबाने में कोई परेशानी नहीं होती। ये एक शानदार शिकारी भी और अपने अजीब लो डेंसिटी वाले मांस का इस्तेमाल चुपचाप तैरने और शिकार को चौंकाए बिना उसके पास जाने के लिए करती है। हालाँकि सबसे भयानक बात यह है कि जब 12 फुट की शिकारी अपने शिकार को पकड़ने काफी करीब होती है तो यह बहुत कुछ अनोखा करती है। गोब्लिन शार्क अपने जबड़े को डिसलोकेट कर सकती है और अपने बासठ दांतों के सेट को तेज स्पीड में 10.2 फीट प्रति सेकंड की दर से आगे ले जा सकती है। मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, लेकिन इसे देखकर भैया मेरा दिल डूब रहा है। खतरनाक टेनरेक। दोस्तों, पहली नजर में आपको भी ये लगता है कि पीले रंग की धारी वाला चूहे जैसा ये जानवर लंबे समय से खोया हुआ पोकेमोन है, तो माफ कीजिएगा, लेकिन आप इसे लंबी घास में दुबका हुआ नहीं पाएँगे, क्योंकि ये एक लो लैंड स्ट्रीक्ड टेनरेक है और अपना समय पूरे पूर्वी मेडागास्कर में अंडरग्राउंड बिलों में बिताना पसंद करता है। उनकी अंडरग्राउंड लाइफस्टाइल के कारण इन जानवरों के बारे में बहुत कम जाना जाता है। ये भी नहीं जानते लोग कि इस वक्त ये कितने मौजूद हैं, लेकिन हम जो जानते हैं वो बहुत ही अजीब है। लगभग 20 के झुंड में रहते हुए टेनरेक्स अपने 6 इंच लंबे शरीर के साथ पाए जाने वाले स्पेशल क्विल्स का इस्तेमाल करते हुए एक दूसरे से बात करते हैं। क्विल्स को आपस में रगड़कर वो स्ट्रिड्यूलेशन के ज़रिए आवाज़ निकालते हैं। ये वही प्रोसेस है जब कीड़े आवाज़ के लिए अपने पैरों को एक साथ रगड़ते हैं, लेकिन टेनरिक दुनिया के एकमात्र मैमल हैं जो ऐसा करते हैं। पर स्मार्ट बातचीत करने की उनकी इस आदत का मतलब ये नहीं है कि वो लड़ाई के लिए तैयार नहीं है। जब हमला किया जाता है तो ये कांटेदार छोटे जानवर अपनी गर्दन के चारों तरफ़ के क्विल्स को उठा लेते हैं और गुस्से में अपने सिर को अपने शिकारी की तरफ़ धकेल देते हैं। तो भाई, चाहे पोकेबॉल के साथ या उसके बिना, मैं आपको इन छोटे छोटे शैतानों को पकड़ने की कोशिश करने की सलाह नहीं दूँगा। बेहुदा गेंडा। दोस्तों, सुपर रेयर सुमात्रा राइनो भले ही इतने छोटे ना दिखें, लेकिन वो दुनिया में अपनी तरह के सबसे छोटे हैं। अगर आप इन छोटे गेंडों में से किसी एक के ठीक सामने सीधे खड़े होते हैं तो आप शायद उससे लंबे होंगे, क्योंकि वो लगभग पांच फीट ही लंबे होते हैं। लेकिन आप इन 2000 पाउंड के जानवरों की ताकत को कम मत समझिए, क्योंकि अगर इनमें से कोई भी आप पर झपटा तो ये एक ही समय में दो घोड़ों द्वारा पेट में लात मारे जाने जैसा होगा। उनके आकार के अलावा ये उनके शरीर को ढकने वाले खूबसूरत बाल हैं, जो वास्तव में उन्हें बाकी राइनो परिवार से अलग करते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि वो बालों वाले राइनो के सबसे करीबी रिश्तेदार जो जिंदा हैं। वोली राइनो लंबे समय से विलुप्त हो चुकी प्रजाति थी, जो लगभग बारह हजार साल पहले आइस एज के दौरान इस दुनिया में घूमती थी। अफसोस की बात है कि अगर यही चीजें जारी रहीं तो सुमात्रा राइनो अपने विलुप्त हो चुके बालों वाले रिश्तेदारों से अपने बालों के अलावा और भी कुछ शेयर कर सकते हैं। जंगलों की कटाई और बिखरी हुई आबादी के कारण सुमात्रा और बोर्निया के इंडोनेशिया के आइलैंड्स पर अस्सी से कम राइनो बचे होने के साथ ही सुमात्रा राइनो की गिनती पूरे एशिया में कम हो चुकी है। लेकिन कैद में रहते हुए भी पिछले पंद्रह सालों में सिर्फ दो फीमेल ने ही मेटिंग की है। उनके हाल ही में पैदा हुए एक बच्चे पर नजर डालिए। प्यारा है ना, या थोड़ा सा खौफनाक? यार मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा। आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में आकर बताइएगा। एलिफेंट श्रूज। दोस्तों, आपको मायूस करने के लिए मैं माफी चाहता हूं, लेकिन आप यहाँ हाथियों की श्रू के साथ क्रॉस ब्रीडिंग का अंजाम देखने वाले नहीं हैं। हालांकि एलिफेंट श्रू, जिसे सेंगी के नाम से भी जाना जाता है, एक बहुत ही अजीब सा जानवर है। इन छोटे मैमल्स की लंबाई चार से बारह इंच तक होती है। इनकी नाक सूंड जैसी होती है, जिसका इस्तेमाल वो रसदार जंतुओं और कीड़ों को ढूंढने और निगलने के लिए करते हैं। वो खौफनाक जीव जंतुओं की खोज में इतने काम के हैं कि वो दक्षिण अफ्रीका के आसपास के कीड़ों की आबादी को कम रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लेकिन सूखे और जंगल की आग जैसी प्राकृतिक आपदाओं के कारण पिछले एक दशक में सेंगी की संख्या में चिंताजनक गिरावट आई है और इससे पहले भी श्रूज बहुत ही मायावी जानवर थे। वास्तव में इतने मायावी कि उन्नीस सौ सत्तर के दशक में सोमाली सेंगी पूरी तरह से गायब हो गए और पूरे पचास सालों तक ऑफिशियली इन्हें फिर से नहीं देखा गया। हाल ही में ईस्ट अफ्रीका के जिबूती में वैज्ञानिकों की एक टीम ने बारह अलग अलग जगहों में एक हजार से ज्यादा पिंजरे लगाए थे, ये देखने के लिए कि क्या ये छोटे जानवर अभी भी मौजूद हैं। पिंजरों में बहुत तरह का खाना जैसे पीनट बटर, ओटमील और यहाँ तक कि यीस्ट को भी रखा गया था। इतनी कोशिशों के बावजूद भी सिर्फ बारह श्रूज ही पकड़ में आए थे। हो सकता है कि उन्हें उसमें कुछ ऐसा रखने की कोशिश करनी चाहिए थी जिसकी स्मेल और टेस्ट कीड़े जैसी होती, जैसे कि मेरी सास के हाथ का बना खाना।
चौंकाने वाला शूबिल। दोस्तों, प्री हिस्टोरिक दिखने वाले इन पक्षियों के विशाल पुतले पूर्वी अफ्रीका के दलदलों में पानी के किनारे पर दुबके हुए हैं, लेकिन उनकी इस खामोशी के बावजूद वो पुतले नहीं हैं, वो शूबिल स्टोक हैं। पाँच फुट की ऊंचाई वाले ये पक्षी अपने शिकार के पास से गुजरने के इंतजार में घंटों तक पत्थर की तरह एक जगह खड़े रह सकते हैं और जैसे ही कोई चीज उनकी खतरनाक आंखों के सामने से गुजरती है वो हरकत में आ जाते हैं और अपनी बड़ी चोंच से हमला करते हैं और जो कुछ भी बहुत करीब आ जाता है उसे पूरी तरह से निगल लेते हैं। शूबिल्स बड़े पैमाने पर साढ़े छह फीट लंबी मॉनिटर छिपकलियों के साथ साथ मगरमच्छों के बच्चे को भी खाने के लिए जाने जाते हैं, इसलिए कुछ भी सुरक्षित नहीं भाई। फिर वो अपने शिकार का सिर काटने से पहले अपनी चोंच से एक्स्ट्रा पानी निकाल लेते हैं। क्या आप अभी तक डरे हुए हैं? वेल, अपने खतरनाक रूप के बावजूद शूबिल का खुद को ठंडा रखने का तरीका थोड़ा सा कम डरावना है। ये पक्षी अपने ऊपर पूप करते हैं और जैसे ही गंदा फ्लूइड उनके गर्म पैरों से लुढ़कता है वो एवेपोरेट हो जाता है और पक्षियों को ठंडा कर देता है। ये उन्हें और भी डरावना बना देता है। यार, किसी जानवर या इंसान को कभी कम नहीं समझना चाहिए, खास करके जो आपके सामने खुद पर पूप करने से नहीं डरता। उनकी खराब रेपुटेशन के बावजूद शूबिल वास्तव में इंसानों के साथ काफी फ्रेंडली होते हैं और जिस इलाके में वो रहते हैं वहाँ के खास शिकारी भी हैं। फिर भी उन्हें अपशगुन के रूप में देखा जाता है और आज भी बेरहमी से उनका शिकार किया जाता है। उनके दलदली घरों को भी इंसान नष्ट किए जा रहे हैं और अब उनमें से भी सिर्फ 6000 से भी कम जंगल में मौजूद हैं। चाहे वो मुझे कितने भी भयानक लगे भाई, लेकिन मुझे उनके चले जाने का दुख तो होगा जब तक कि वो मेरे आसपास कहीं भी पूप नहीं करते हैं। दोस्तों, तो आपने अभी-अभी जितने भी जानवर देखे उनमें से आपका सबसे फेवरेट कौन है और क्या आपने कभी ऐसा कुछ देखा जो शायद ही कभी देखा गया हो और आपको लगता है कि उसे इस लिस्ट में शामिल होना चाहिए? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।